कांग्रेस के पूर्व मुख्यमंत्री अशोक चौहान के बीजेपी में शामिल हो चुके हैं। कमलनाथ और नुकुलनाथ दोनों बाप बेटा, जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी हैं नुकुलनाथ अभी मध्य प्रदेश में, वो भी कांग्रेस से बीजेपी में जा रहे हैं। पिछली बार सीएम के उम्मीदवार थे, उससे पिछली बार भी सीएम थे। सोचिए, एक ओबीसी के नेता बीजेपी के कांग्रेस के अध्यक्ष थे, बीजेपी कांग्रेस को जिता दिया था मध्य प्रदेश में, लेकिन आला कमान ने मुख्यमंत्री बनाया कमलनाथ को, और जैसे ही कमलनाथ इस बार नहीं जीत पाए तो अब बीजेपी में जा रहे हैं। सोचिए, कांग्रेस के ज़्यादातर सवर्ण नेता, ज़्यादातर जो नेता जो शिफ्ट हो रहे हैं बीजेपी में, वो सवर्ण समाज के हैं। दलित पिछड़ा आदिवासी तो सिर्फ गठबंधन कर रहा है। जयंत चौधरी गठबंधन में जा रहे हैं, ओपी राजभर गठबंधन में जा रहे हैं, चिराग पासवान भी गठबंधन में है, नीतीश भी गठबंधन में है, तब भी वो समाज बर्दाश्त करने के नहीं कर रहा है इन लोगों को। और सोचिए, सवर्ण समाज के लोग कितने सहनशील हैं कि अपने ही नेता को सीधे वो कांग्रेस में हो बीजेपी में, लेकिन इससे कांग्रेस को बहुत फायदा है। देखिए, दलित पिछड़े आदिवासी नेता गठबंधन भी करते हैं या बीजेपी में जाते हैं तो उनको वोट लेके जाते हैं, लेकिन सवर्ण नेता जब बीजेपी में जाते हैं तो नैया डुबाएंगे। तो मैं फिर कह रहा हूं, जितने सवर्ण समाज के नेता बीजेपी में जाएंगे उतना बीजेपी का नैया डूबेगा। दलित पिछड़े का ओबीसी का टिकट वो कम करेंगे, सवर्ण समाज का तो वोट ऑलरेडी उनके पास है, वो कौन सा नया वोट ऐड ऑन करने जा रहे हैं। तो मुझे लगता है कि जितने कांग्रेस या जिस भी पार्टी के सवर्ण नेता बीजेपी में जाएंगे उस पार्टी पर उतना बोझ हल्का होगा और उस पार्टी के जीतने की संभावना बढ़ जाएगी। बिहार में नीतीश कुमार के जाते ही तेजस्वी यादव की जीत की संभावना बढ़ गई और उनकी सीट अब बढ़ जाएगी। लेकिन ये बात बहुजन लीडरशिप वाली पार्टियां नहीं समझ रही, खासकर akhilesh yadav. सोचिए, सवर्ण नेता लाइन लगाए हुए हैं बीजेपी में जाने के लिए और akhilesh yadav सवर्णों को टिकट दे रहे हैं राज्यसभा। अभी 3 राज्यसभा में 2 सवर्णों को भेजे हैं, तभी तो पल्लवी पटेल भड़की है। और सोचिए, dilip mandal ने कुछ सवाल पूछ दिए मजदूरों को लेकर तो समाजवादी उनको देशद्रोही कह रहे हैं, जबकि सच्चाई है कि samajwadi party के akhilesh yadav भले ही आज पीडीए की बात करते हों, लेकिन उन्होंने राज्यसभा में पीडीए नहीं भेजा है। एक शेड्यूल कास्ट और 2 सवर्ण, और सुनने में आ रहा है कि शेड्यूल कास्ट का जो कैंडिडेट है उसका वरीयता नंबर तीसरा है, मतलब वो जाएगा कि नहीं इसकी कोई गारंटी नहीं है। dilip mandal ने सिर्फ किसान आंदोलन का विरोध नहीं किया, उन्होंने सवाल उठाया है कि अगर एमएसपी मिले तो सभी राज्यों को मिले और मजदूरों को भी उसका फायदा मिलना चाहिए। इसमें किसान आंदोलन का कौन सा विरोध है? मतलब लॉजिकल बात नहीं कर सकते। akhilesh yadav ने जो काम किया उसको भी dilip mandal ने लिखा है, वो भी बताऊंगा। पश्चिम बंगाल लगातार दलित पिछड़ों के लिए कब्रगाह बना हुआ है, mayawati जी ने सवाल उठाया है, ममता बनर्जी भी अब कटघरे में है। तो वो तमाम बड़ी खबरें जो आज social media पर वायरल है आपके लिए लेकर आया हूं।
नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं national dastak. ये तस्वीर देख लीजिए, ये कोई टीवी अखबार नहीं दिखाएगा। 60,000 वैकेंसी आई है यूपी में और उसके लिए 50 लाख बेरोजगार एग्जाम देने के लिए घरों से निकले हैं। संडे को एग्जाम होगा। ये पिछली रात की तस्वीरें हैं। कहा जा रहा है कि सोचिए, क्या कोई टीवी अखबार दिखाएगा? सरकार गिर जाएगी। सोचिए बेरोजगारी का किस तरह से आलम है इस देश में कि इतना बड़ा जनसमूह, 60,000 के लिए 50 लाख। ये सबसे बड़ी खबर है और social media पर सबसे ज़्यादा लोग सवाल पूछ रहे हैं। यह तेजिंदर बग्गा, सोचिए कमलनाथ और नुकुलनाथ के खिलाफ इन्होंने अनशन किया था, वो दोनों बीजेपी में जा रहे हैं। ये सबसे बड़ी खबर। लेकिन एक सवाल तो पैदा होता है कि अगर बीजेपी जीत के प्रति इतना ही आश्वस्त है तो इतने नेताओं को पार्टी में क्यों शामिल करा रही? कहीं तो लोचा है। तेलंगाना में आरएस परवीन को लेकर एक फिल्म जारी हुई। आरएस परवीन एक शानदार आईपीएस अधिकारी थे। उसके बाद उन्होंने सरकारी महकमे में रहकर चाहते तो एसपी बनकर आराम से रौब की नौकरी करते। उन्होंने शिक्षा मंत्रालय में काम किया और तेलंगाना आंध्र प्रदेश के स्कूलों की किस्मत बदल दी। भले पिछली बार वो चुनाव हार गए, बीएसपी के प्रदेश अध्यक्ष हैं, लेकिन अब उनके जीवन पर एक फिल्म आई है। मौका मिले तो आप लोग इस फिल्म को जरूर देखिए, शानदार मूवी है और वो शानदार शख्स हैं। और मनदीप पुनिया जो किसान आंदोलन को कवर कर रहे थे, उनका ट्विटर और अब यूट्यूब चैनल को भी उनका भारत में बैन कर दिया गया है। और जब तक भारत के मुख्य प्रवचनकर्ता चंद्रचूड़ अपना बच्चा लोग को हिंदी मीडियम में नहीं पढ़ाएगा तब तक हम मानवे नहीं करेंगे। डीवाई चंद्रचूड़ कह रहे हैं कि बच्चों को हिंदी में पढ़ाइए। बहुजन समाज के तमाम लोग कह रहे हैं कि बिल्कुल ऐसा मत कीजिएगा, अपने बच्चों को अंग्रेजी में पढ़ाइए। डॉक्टर विक्रम, रतनलाल, इन सब ने कहा है। और सरकारी संस्थाओं चलाना और कंपनियों को चलाना नहीं चाहते, उन्हें निजी क्षेत्र के हवाले। सोचिए, ये देखिए, ये तस्वीरें 60,000 पदों के लिए 50 लाख लोग परीक्षा देते हैं। कानपुर रेलवे स्टेशन पर रात में ली गई तस्वीर में भारत के युवाओं की बेरोजगार फौज। सरकार आपको मंदिर जाने के लिए ट्रेन दे सकती है, सरकार अगर आप कावड़ ढोएंगे तो माल फूल बरसा सकती है, पैर धो सकती है, लेकिन नौकरी आपकी है तो एक्स्ट्रा ट्रेन नहीं चलेगी, स्पेशल ट्रेन नहीं चलेगी। तो इस देश के ज़्यादातर जो नौकरी के लिए हम जैसे लोग, जो दलित, पिछड़ा, आदिवासी, किसान हैं, जो पहली पीढ़ी स्कूल कॉलेज से निकला है, वो चाहता है कि एक नौकरी मिले, उसके बाद उसकी दूसरी पीढ़ी शायद बिजनेस करेगी। वो पहले चाहता है कि एक घर पर छत तो हो जाए। हम सब लोग पहली पीढ़ी के ग्रेजुएट थे जो एक नौकरी चाहते थे, एक अदद नौकरी चाहते थे, ताकि समाज में मान सम्मान हो, समाज में एक छत हो जाए और हमारी नस्लें जो हैं वो आगे बिजनेस व्यापार करें। लेकिन इस देश में 15% लोगों की नस्लें बिजनेस, व्यापार, IT sector विदेश जा रही है और बचे 85% लोग, जिसमें से लगभग 60%, 15% वो लोग अभी मेन स्ट्रीम में आए हैं, 60% लोग अभी भी हाशिए पर है, पहली बार स्कूल कॉलेज जा रहे हैं, उनके लिए आते समय नौकरियां खत्म है।
यूपी पुलिस कांस्टेबल की परीक्षा के चलते ठप हुई उत्तर प्रदेश की परिवहन व्यवस्था। तो सरकार कोई इंतजाम नहीं करेगा। आप अयोध्या जाइए, स्पेशल ट्रेन, स्पेशल बस मुफ्त में आपको ले जाया जाएगा। सोचिए, जो लोग आपको मुफ्त में अयोध्या घुमा रहे हैं, जो लोग कांवड़ यात्रा में फूल बरसा रहे हैं, वो चाहते हैं कि आप अनपढ़ रहें, आप नौकरी न मांगे, रोजगार न मांगे। RS Parveen के लेकर social media पर ज़्यादा वायरल है, उनके पर जो फिल्म आई है उसको भी लोग शेयर कर रहे हैं। चंद्रशेखर आज़ाद ने किसानों का समर्थन किया और कहा है कि उनको किसी भी कीमत पर MSP मिलना चाहिए। तीन किसानों की आंख खराब हो गई है, एक किसान की शहादत हुई है। और samajwadi party को लेकर कुछ dilip mandal ने कहा है जो फैक्ट है, akhilesh yadav ने टोकरी भर भर कर गलतियां की है। SC ST OBC का कोई उनको कंसेप्ट ही नहीं पता। इसलिए राजेंद्र प्रसाद सिंह कहते हैं कि बहुजन समाज के जो नेता हैं ना, जिन्होंने जीवन में संघर्ष किया, सोशल जस्टिस की लड़ाई लड़ी, उन्होंने अपने बच्चों को आइडियोलॉजी नहीं समझाया, पहले संसद भेज दिया। सोचिए, चौधरी चरण सिंह ने अगर लालू यादव, मैं चौधरी चरण सिंह की बात कह रहा हूँ, चौधरी चरण सिंह ने अपने बच्चों को भी संसद भेजा, ऐसा नहीं है, लेकिन उन्होंने लालू यादव, रामविलास पासवान जैसे नेता भी खड़ा किए देश भर में। लेकिन बहुजन समाज का जो सेकेंड लीडरशिप है वो तो सुनना ही नहीं चाहता, अपने लोगों से मिलता नहीं है, उसको मौका मिलता है तो सवर्णों को राज्यसभा भेजता है। जिस samajwadi party ने सरकार में रहते हुए यूपी में त्रिस्तरीय आरक्षण खत्म किया, प्रमोशन में आरक्षण खत्म करके 2.5 लाख अनुसूचित जाति के कर्मचारियों और अफसरों को डिमोट किया, उनके जीवन भर के लिए अपमानित किया। आरक्षण में प्रमोशन का बिल संसद में फाड़ा, जिसका नुकसान पूरे देश में हुआ। महापुरुषों ज्योतिबा फुले, रमाबाई, संत रविदास के नाम पर बनाए गए जिलों के नाम बदले। सोचिए, ये भांग खा के akhilesh yadav काम कर रहे थे। छत्रपति शिवाजी राजे के वंशज छत्रपति साहू जी महाराज के नाम पर बने मेडिकल कॉलेज का नाम अंग्रेजों के बादशाह के नाम पर किंग जॉर्ज कर मेडिकल कॉलेज कर दिया। ये सारा काम mayawati जी ने किया था बहुजन आंदोलन का। अब akhilesh yadav को समझ में आ रहा होगा। सोचिए, कुछ सपाई गुंडे तो मूर्ति तोड़ रहे थे। बाबा साहेब अंबेडकर पार्क के नाम जनेश्वर मिश्रा पार्क कर दिया। अब मुझे गद्दार कह रहे हैं। उन्हें ऐसी लिस्ट निकालकर बताना चाहिए कि समाज और राष्ट्र हित के किन मुद्दों पर मैंने कब गद्दारी कर दी। नीट आरक्षण, roster, non for suitable scam, collegium system, पोंगापंथ, पाखंड, ब्राह्मणवाद, SC ST act, SC ST के बंटवारे, महापुरुषों का सम्मान, कौन सा ऐसा मुद्दा है जिस पर मैंने समाज के हितों को बेच दिया? बताओ या माफी मांगो। ये akhilesh yadav के पाप है और उनके नेता कितने चाटुकार। अरे राज्यसभा में राजकुमार भाटी को ही भेज देते, लक्ष्मण यादव को ही भेज देते, लोटन निषाद को ही भेज देते। ये लोग राजनीति का कख ग नहीं जानते और इनके जो दरी बिछाने वाले लोग हैं ना, इनको ये उम्मीद करते हैं कि पत्रकार भी इनकी हाँ में हाँ मिलाए। मतलब हम लोग पत्रकार हैं, सही बात नहीं बोले। इनके नेता जो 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 गोबर कर रहे हैं उस पर हम लोग उसको हम धोएं, साफ करें। वो जया बच्चन को राज्यसभा भेजेंगे, वो सवर्णों को राज्यसभा भेजेंगे और हम लोग उनकी तरफदारी करते रहे मुफ्त में और अपनी जान जोखिम में डालकर।
अरे बहुजन समाज के नेताओं के पक्ष में भी नहीं है akhilesh yadav. चंद्रशेखर, उनकी राय है कि हम गठबंधन करेंगे ही नहीं, दलित पिछड़े आदिवासी लीडरशिप नहीं आनी चाहिए। mayawati जी बाहर निकल गई तो चंद्रशेखर आजाद से तो नहीं, उनको अकेले सरकार बनानी है। देखते हैं कितना बना पाते हैं। और जब इंसान अपना धर्म बदल सकता है, अपना नाम बदल सकता है, अपना देश बदल सकता है, अपना गांव और शहर बदल सकता है, तो क्या इंसान अपनी विचार नहीं बदल सकता? मैं बात कर रहा हूं प्रोफेसर dilip mandal की। उन्होंने केवल किसान के मुद्दे पर मत बदला है, अपनी विचारधारा नहीं। उन्होंने मजदूरों की बात उठाई है, किसानों के भी खिलाफ नहीं है वो खुद किसान समाज से हैं। dilip mandal का गद्दार कहना और बीजेपी से जुड़ा हुआ बताकर अपमानित करना बेहद निंदनीय है। वो एक निष्पक्ष व्यक्ति हैं। सोचिए, ये तो बीजेपी जो उसके खिलाफ बोलता है उसको गद्दार कहती है। samajwadi party से कुछ, वो तो samajwadi party के खिलाफ भी नहीं बोल रहे थे, वो तो कह रहे थे कि किसानों का प्रोटेस्ट जो है, सवर्ण किसान है, इनको मजदूरों को जोड़ना चाहिए। dilip mandal पहले किसान आंदोलन, एमएसपी और एपीएमसी के समर्थन में थे। अब उन्हें लगता है एमएसपी और एपीएमसी गैर जरूरी है। उन्होंने अपने शोध अध्ययन में नई बात समझी होगी। उनके अनुसार अब पुराना तरीका त्याग कर नया तरीका अपनाने से किसान की भलाई है। उनका निजी विचार हो सकता है, उन्हें अपनी बात रखने का पूरा हक है। इसका यह बिल्कुल भी अर्थ नहीं जो वो 2021 में सोच रखते थे उसे बदल नहीं सकते। मैं भी किसान आंदोलन में एमएसपी पर dilip mandal से सहमत नहीं हुआ, लेकिन इसका यह बिल्कुल भी अर्थ नहीं कि मैं उन्हें अपनी तरह से विवश करूं। तो सोचिए, बहुजन समाज के पत्रकारों को लेकर इनके मन में कितनी नफरत है। दिन रात akhilesh yadav सवर्ण पत्रकारों के यहाँ लोटे रहते हैं। और यूपी में 6 महीने के लिए किसी भी तरह की हड़ताल पर पाबंदी लगी। एक धरना अच्छा ही है, ऐसे भी लोग सड़कों पर तो निकल नहीं रहा है कोई, अच्छा किया पाबंदी लगा दी। और सोचिए, ये बिहार के बेहद लोकप्रिय सामाजिक कार्यकर्ता, सामाजिक न्याय के एक समर्पित योद्धा भाकपा माले के विधायक मनोज मंजिल हैं। सोचिए, ये आम जनता के बीच संघर्ष के चलते अपने इलाके में 62% वोट पाते हैं, दलित समाज से आते हैं। सालों पुराने एक जन आंदोलन से जुड़े मुकदमे को आधार बनाकर इनकी विधायकी रद्द कर दी गई। ये ज्यादती है। सोचिए, मनोज मंजिल लेफ्ट में थे और उनकी विधायकी को रद्द कर दिया गया। ये सबसे बड़ी खबर है जो सोशल मीडिया पर वायरल है। इस akhilesh yadav को पता भी नहीं होगा कि एक ट्वीट कर दें। और उत्तर प्रदेश में पुलिस के अंकुश में नहीं, अपराधी कार्रवाई करें अन्यथा आंदोलन के लिए बाध्य होना पड़ेगा। तो उत्तर प्रदेश में लगातार किस तरह से ये देखिए, स्वामी प्रसाद मौर्य के प्रतिनिधि दिलीप मौर्य पर हमला हुआ है। सोचिए, स्वामी प्रसाद मौर्य नाराज हैं akhilesh yadav से, पल्लवी पटेल नाराज हैं, राजभर पहले ही चले गए, चंद्रशेखर को गठबंधन में नहीं ले सकते हैं, बीएसपी से गठबंधन नहीं करेंगे। और social media पर लगातार खबरें वायरल है। और किसान आंदोलन के कारण नरेंद्र मोदी सरकार ने ट्विटर पर मेरा अकाउंट बंद कर दिया। तो किसान आंदोलन से जुड़े लोगों के ट्विटर अकाउंट्स बंद किए जा रहे हैं। ये भी सबसे बड़ी खबर है जो social media पर वायरल है। और इसलिए मैं कहता हूं कि social media ही सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujanmedia है। तो क्या akhilesh yadav आपको लगते हैं कि उनको बहुजन आइडियोलॉजी पता है जिसके चलते dilip mandal को गाली दी जा रही है? आप लोग प्रतिक्रिया दीजिए। बहुजन akhilesh yadav कितना बहुजन आंदोलन जानते हैं? पहले वो अपने आप को प्रोग्रेसिव बैकवर्ड कहते थे, अब पीडीए बोलते हैं, पीडीए में ये का कभी कभी वो अल्पसंख्यक क्या क्या नाम लेते रहते हैं। राज्यसभा भेजना हुआ तो 2 सवर्णों को भेजा, ये है उनका पीडीए पॉलिसी। एक गठबंधन के नेता उनके साथ नहीं है, सब छोड़ के जा रहे हैं। जयंत छोड़ के चले गए, स्वामी प्रसाद मौर्य नाराज रहते हैं, राजभर चले गए, पल्लवी नाराज हैं, मतलब akhilesh yadav सही है, बाकी सब गलत है। क्या बात किया जाए। एक पत्रकार ने कुछ सवाल पूछ दिया तो क्या करेंगे, सोचिए। जो dilip mandal को इसके लिए आपको कहना पड़ेगा कि एक पत्रकार के तौर पे बहुजन समाज के अधिकारों की लड़ाई सबसे ज़्यादा dilip mandal लड़ रहे हैं। और सोचिए ये तस्वीरें हैं, 50 लाख सबसे ज़्यादा social media पर वायरल है। आप कल्पना कीजिए कि बेरोजगारी किस कदर है और कोई टीवी अखबार नहीं दिखाएगा। और इसे कहते हैं विपक्ष की छाती पे मूंग दलना। सोचिए तो सोशल यूपी सरकार की एक खबर है, एक ट्वीट लोग शेयर कर रहे हैं कि 300 मंदिरों के 75 जिलों के 300 मंदिरों को और रंग रोगन करने के लिए 50 lakh for each small temple and 2 crore for each big temple are allocated for. ये देखिए, ये यूपी से खबरें हैं कि छोटे मंदिरों को 50 लाख और बड़े मंदिरों को 2 करोड़ रुपए सरकार देगी। आप पता कीजिए आपका स्कूल अस्पताल के लिए सरकार कितना पैसा दे रही है। तो ये भी यूपी की बड़ी खबर है जो social media पर वायरल है। और ये तस्वीरें हैं, कांग्रेस ने एक बड़ा प्रोटेस्ट कॉल किया था और प्रोटेस्ट कॉल ये था कि उनका जो अकाउंट फ्रीज हुआ था वो खोल दिया गया है। और किसान आंदोलन लगातार social media पर वायरल है, किसानों के पक्ष में लोग लगातार लिख रहे हैं। अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।